सफलता पाने के लिए अपने मन से डर को बाहर निकालना बहुत जरूरी है क्योंकि डर ही ऐसा वो बाधा है आपकी राह में जो आपको सफल होने से रोख देता है यकीन मानिए जिसने डर पर काबो पा लिया वह जरूर सफल हो पाएगा मेरे कहने का सेंसियत यही है यदि आप किसी भी गवर्मेंट एक्जाम के त्यारी कर रहे हैं और आपके मन में कहीं भी थोड़ी सी भी डर है कि हम सफल नहीं उपाएगे तो आप यकीन मानिए कि आप सफलता से काफी दूर हैं क्योंकि जब तक आप अपने मन से डर को निकालेंगे नहीं तब तक आप उस कि आप उसी के लिए बने हैं और आप सफल जरूर होंगे तो यकीन मानिए आप जरूर सफल हो पाएंगे चलिए इससे के साथ नमस्कार हलो फ्रेंड्स वेल्कम टू उन्वर्स क्लासेज सागत आपका आज के इस वीडियो में जो कि है सूपर्टेट लेकपाल यूपेटेट सीट और भी सभी वन डे एकजाम के लिए मैथ के प्रेक्टिसेट यदि आप सूपर्टेट ट्यारी कर रहे हैं या फिर लेकपाल या है ससी MTS की तो यह सेशन आपके लिए इंपोर्टेट होने वाला है कि इसमें हमने वही लगबग पैटर्ण रखा है जो कि सूपर्टेट लेकपाल यूपेट्टेट में आते हैं तो आए बात करते हैं आज के महत्पुर सेशन की यह सेशन रोज साम को साथ पजो होता है तो स्बास डिया तो बॉन पाइब क्या हो जाएगा बिए पार फोटेट हो जाएगा आपका दों सॉरी तो अपन्रूपाथ दो क्या कोई अब करेंगे इसी तरह को लिखना है यह वी इन पादक यूपाथ कितना है दो पात चार और बीशी का कुतना है पांच अनुपाथ दो ह ऐसे आप लिख लीजिए अब ऐसे लाइन खीचेंगे और जहां पर यह पांच अनुपात दो है लाइन खीचेंगे और यहां भी अनुपात का निशान लगाएंगे और जो खाली है उसको ऐसे अंडरलाइन करेंगे और जो खाली है उसके पहले लोगां के उसी को आप फिल कर देना है इसे तरह से 5 की पहले खाले ता आपको 5 यहां पर फिल कर देना है वह आपको क्रास ऐसे मंट्रिप्लाइच कर लेना है 2 पच्छे 10 4 पच्छे 20 और 4 दुनी 8 10 अनुपात 20 अनुपात 8 आया इसको काटेंगे तो 2 पच्छे 10 अगला कोशन देखते हैं एक मिस्र धात में तांबे और जस्ते का मिस्र अनुपात 4 अनुपात 3 है मिस्र धात में 50 की जी अधिक जस्ता और मिला जाता है जिससे नया अनुपात 4 अनुपात 5 हो जाता है मिस्र धात की प्रारंभिक मातरा क्या थी यह आपको बताना है कि मिस्र कि अधाथ में जो पहले मातर थी वो क्या थीए ठीक है तो सबसे पहले आप लिखेंगे यहां पर ताबा मैं यहां ता लिख रहा हूँ यहां पर जौ लिख रहा हूं ठीक है यह ताब और जस्था का जो प्रार्रमिक अनुपाद था चार अनुपाद 3 दिया हुआ है और जो 50 कि अधी जस्ता मिला जाता है उसके बात का नुपात क्या है उसके बात का नुपात है चार नुपात पांच आप क्या करना है आपको अब इन दोनों का अंतर निकालना है क्योंकि दो आ रहा है ठीकि पहले तीन था जस्ता अब पांच हो गया है इस दो का मान कितना है इस दो का साथ का निकालना है क्योंकि पहले क्या था कि मिस धात की मात्रा निकालना है प्रारंभीक यह निखा हुआ तो मिस धात की प्राद्विक मात्रा क्या थी चार तामा था तीन जस्ता था कितना हो गया साथ हो गया साथ का आपको मान निकलना है दो का मान दिया पचास केजी तो साथ का मान आपको निकलना है कितना हो जाएगा साथ यूनिट वरावर हो जाएगा पचास गुडे साथ और बटे दो कटेंगे तो एक कम दो यह 25 वार में कटेगा 25 गुडे साथ यह कितना है यह 25 गुडे साथ 75 65 63 794 गुडे साथ 175 कजी प्रादमिक मातरा था आपसर नमबर बी करेक्ट है इसको दुबारा देख रहते हैं तामबा और जस्ता का प्रादमिक का अनुपात चार अनुपात तीन था और पचास के जीस में अधिक जस्ता मिलाइन के बाद चार अनुपात पांच का अनुपात हो जाता है बाद में अब जस्ता पहले तीन था अब पांच हो गया है इन दो अगले कुश्शन पर नाता है नो और चार का मद्य अनुपात क्या होगा नो जाकर मांद धिनुपात बताना आपको इसके नियुक्त है मद्य अनुपात एक्स है ठीक है एकस परआबर हो जाएगा क्या हो जाएगा AB ठीक है, AB उड़ाता है इसका फर्मुला है, अब एक आमान कितना दिया है A बरावर दिया है, 9 और B बरावर दिया है, 4 अंडरूट में, 9 और गुड़े, 4, ठीक है 9, 4, 36 अंडरूट में, 36 आएगा 36 का बरूट कितना अच्छे होता है 6 आपसन नंबर, B में करेक्ट हो जाएगा 9 और 4 का मधन नुपात 6 हो जाएगा, B आपसन करेक्ट है किसी आयत की लंबाई 30% बढ़ा दी गई और चोड़ाई 20 प्रत्सत कम कर दी गई 6 तरफर पर प्रत्सत परभाव क्या पड़ेगा इसको आप 2 तरह से लगा सकते हैं सबसे पहला मेटर देखते हैं 30% बढ़ेगा 30% का पैस लिख सकते हैं 30 % 30 बटे 100 ठीके 30 बटे 100 लिखेंगे जरुश्य जरुखटेगा 3 बटे 10 हागा तो 3 बटे 10 अब जो पहले मातरा थी वो 10 थी तीन की बढ़ेगी तो हो जाएगी 13, इस दोनों जोड देंगे 13 हो जाएगा, पहले 10 था अब हो गया 13, दूसरा क्या है 20% क्या हो रहा है, 20% कम हो रहा है, जो चोड़ाई है 20% कम हो रही है, तो 20 बटे 100 करेंगे तो कितना होगा, 20 बटे 100, यानि कि 1 बटे 5 आएगा, 2 कम दो 2 पचे 10, 1 बटे 5 आएगा, ठीके, तो पहले क्या था 5 था, अब एक कम हो जागा, तो 4 हो जाएगा, इसे का आपको कल्कुलेट करना है, 10 बटे 50, और तिरे चोग का 52, कितने का अंतर हो रहा है, दो कि क्या हो रही है, बिर्धि हो रही है, तो इसको निकालने के प्रत्सत में, दो गुडे 100, बटे 50 करेंगे, 50 से कम 50, 50 दुनी 100, दो दुनी 4, यानि कि 4 परसेंट की प्रत्धि होगी, यदि किसी आयत के लबाए 30 परसेंट बढ़ाई जाए, और 20 परसेंट चोड़ाई कम की जाए, तो इसमें 4 परसेंट की प्रत्धि होगी, आपसर नमबर, एक अब इसको दूसरी तरह के से लागांगे जिसमें लगाएंगे, इसमें हम लोग एक फार्वूला लगाएंगे, आई उसको भी समझते हैं, सक्किसव मेंहें केलाएंगे, एकस प्लस य, प्लस माइनस एकस ऒाई अपान हंड्रेट, ठीक है, इस फार्वूलाए को आपको धि 20 गुड़े माइनस का 20 बटे 100 करीगा ठीक है यह 0-0 कट जाएगा 2-0 उपर और 2-0 नीचे यह 30 में से 20 जाएगा तो 10 आएगा प्लस का तीन दूनी 6 माइनस का ठीक है तो 10 यह हो जाएगा 10 और माइनस 6 बरावर कितना आ रहा है चार आ रहा है यदि यह पाजिटिव में आएगा तो बढ़ेगा और नेगोटिव में गए तो घटेगा त्यानी कि पाजिटिव आ रहा तो 4 परसंट की ब्रिद्धी हो रही है यह आप्सन करेक्ट है मैंने आपको दोनों तरीके बता दीए आपको जो अच्छा लगी उसको अपनाईए और इसको साल्ब करके आगे बढ़ेए चलिए अगले कोश्चन पर चलते हैं एक दुकांदार एक वस्तु को 25 प्रत्सत के लाव पर बेचता है तथा 25 प्रत्सत कम वजन का परियोग करता है उसका कूल लाव प्रत्सत क्या है बिसकलिए यह बेमान दुकांदार से समधित कोश्चन है और इस तरह के भी प्रस्ण आप से एक्जाम है पूशे जाते हैं और पूशने की पूरी-पूरी संभावन आया कि आगे आपके आने वाले एक्जाम के लिए ठीक है तो माल यह दुकांदार भाई साब है ठीक है और यह बहुत खूस है क्योंकि 25 प्र कवाल रहे हैं तो माल लेते हैं कि 100 प्र 안ra लेंगे तो भी क्यान यह जाएगा यह तो यह तो एडगा इसमें और जब 50 की लाव हो रही है तो 50 का लाव हो रहा तो इसको 50 को आपको प्रत्सत में कनवर्ड करना है। क्या करने कि 50 गुडे 100 बटे क्रेमल इनका 75 होगा कि 75 पे ही 75 रुपे का समान 125 में बेच रहे हैं ठीक है ते बटे हो जाएगा 75 इसको काटेगा तो पचेस दुनी पचास पचेस तियां पचेत्तर सो दुना दोसो बटे तीन क्या जागा च्छाचट सही दो बटे तीन प्रत्सत का लाब होगा भी आपस ए आपसन करेक्ट हो जाएगा तो हम उमित करते हैं कि आपको यह सेशन पसंद होगा सेशन पसंद आदे वीडियो को पास मत करें और इतनी आसाने से बिजट बाहर होने वाला नहीं है ठीक है जो भी है तो इस पर हम एक कंप्लेट बीडियो बनाएंगे और वेकेंसी तो आएगी जैसे ही यह खतम होता तो वेकेंसी जरूर आएगी पढ़ाई करते रहेगे धन्यवाद एक खरगोष 6 जम्प पूरा कूद दता है तब तक कुद्धा 4 जम्प लगाता है खरगोष एक कूद में 5 मिल्टर की दूरी तयें करता है लेकिन खरगोष जो जो है छे जम्प लगाता है च्छबबर उससे कुद्धा है और कुत्ता जो चार बर कुत्ता है करता है यह फास मिल्टर की दूरू तएंक कर लेता ने कि कि खरगोश के बीच में जो जोड़िसमिटर का अंतर है में कितनी कूद में खरगोश को कुत यह कुत inmali यह कितनी कूद में इस खरगोश को पकड़ लेगा कैसे उसको आपको देखना है तो आई इसको लगाते हैं कैसे-सको solve करेंगे कि इधर रबीट इधर डॉग है कि खरगोस करता है च्हए जम्प कूदता यानिकि छे बार फुद अगता है तब तक कुद्धा चार बार कूद लेता है यानिकि फर्गोस का करता है कि पांच मीटर की दूरी तने करता है ये तनी देर इतनी ही कूद में 8 मीटर की दूरी तेयं कर लिता है इसमें क्या करना आपको कुछ नहीं करना ऐसे मुटिप्लाइक लेना है सपी 95 मेटर 4 बठे 32 मेटर अब दोनों के बीका रहीं कितनी का रहा है अंतर है अंतर अबि यह दो में twins का इत अब यह कुछ पखड़े खरगोशक्र को तो दो темперamour के लिए यह तोप्अरा के बराबर है तो newer जो़ने के लिए कुत्ते को कितना जंप लगाना होगा यह हमसे पूछा गया है इसी कम को निकालना है 24 मिल्टर बाइबर क्या हो जाएगा 24 गुड़े 2 24 गुड़े 4 और बटे 2 तो काटेंगे 2 एक कम 2 दो दोनी 4 24 दोनी कितना होता है और 40 यानि कि 48 जंप यदि लगाएगा कुत्ता तो खरगोस को पकड़ लेगा भी आप्सन बिल्कुल करेक्ट है चलिए अगले कोशन पर चलते हैं और यह भी कोशन इंपोर्टेंट है दो वस्तु का विक्रे मुल बराबर है यानि कि कोई दो वस्तु है उनका जो विक्रे मुल है एक वस्तु को 40 प्रत्सद के लाव पर तथा दूसरी वस्तु को 40 प्रत्सद के हान पर बेचा जाता है तो उसे कुल कितना प्रत्सद लाव या हान होगा इस कंडिशन में का लता है जब भी आपको सेम से में प्रत्षत दिया रहे एक कलावो दूसरे का हान हो इस कंडिशन में क्या होता है कि इस कंडिशन में पूरी तरह से हान ही होती है आए इसको समझते हैं इसको लगाने के लिए आप या तो फार्मिल्या का यूज़ करें या फिर एक सक्सेश्य में लगाएं सबसे पहले हम फार्मिल्या के बताते हैं इसके लिए प्रत्सत लाव और हान सेम है एक्स स्क्वाइर बटे हंड्रेड करेंगे तो आप आसानी से इसको निकाल सकते हैं देखिए चालिस और गुड़े चालिस बटे सो करेंगे तो निकल जाएगा दो जिरू नीचे दो जिरू उपर चाचो का 16 16 प्रत्सत का उसको हान होगा लेकिन यह आपको समझना होगा इस कंडिशन में आप ध्यान देना होगा कि हर बस तुम्हें जब यह ऐसा होता है सेम हान हो तो इस कंड प्लस का 40 पहले हान हो रहा है फिर मैनस का 40 की दुबार ओला हो रहा है फिर म सदूस चालिस कि और गुड़े चालिस बट ठीच जबू जीलो तो 20 और 20 कड़ जाएगा 40 से 40 कड़ जाएगा क्योंकि मानस प्लस है और चार्चुका 16 लेकिन माइनस कहा है चार्चुके यह 16 हो जाएगा मैनस 16 प्रच्ट के मतलब हाँ होगा इस तरह से आप संगर करेक्ट मेरी इसलाह मांदिये तो आपको इसी तरह से लगाने चाहिए येंक्यादी आप भूल जाते हैं कि इस नहीं होता है तो हमेशा हान होती लेकिन पहले वाले मैं कि शॉपान हंड्रेट से एक स्कॉर्ण ह्मे लेकिन यदि आप यह यह तरीका लगाते हैं तो आपको किलियर पता के लगा यदि मैंस आता है तो हान होगा और प्लस आता है तो लाव होगा तो आपसा नमबर ली करेक्ट है आपको इसी मिध्र से लगाना चाहिए चलिए अगले कुशन पर बढ़ते हैं एक लड़का 30 किमी प्रति घंटा के गत से एक निश्ची दूरी तेयं करता है और अगली दूरी 45 किमी प्रति घंटा की चाल से चलता है तता अंतीन दूरी 30-90 किमी प्रति घंटा के साथ तेयं करता है उस लड़के की ओसात गती क्या थी एक लड़का है ठीक है वह तीन बार दूरी तेह करता है एक 30 की रफ्तार से दूसरा 45 और तीसरा 90 इसको लगाने के लिए हम कोई फर्मॉला यूज नहीं करेंगे हम इसको टाइम यंड वर्क की मेथड़ से इसको सॉल्ब करने वाले हैं चलिए देखते हैं सो कैसे सॉल्ब करनेंगा तो अब सबसे पहले जो पहले दूरी ती क्या ठीज तीस दूसरी 45 और तीसरी 90 क्या करना आपको इन तीनों का को एलस एम ले लेड़ना है बीसेकली 90 तीस से काटेंगे तो तीन बार में कटेंगा 25 से काटेंगे दू कंग एक बार में कटेंगा अब आपको क्या करना है इन 3 को जोड़े नहीं के इसकी छम्ता हो गए इतनी छम्ता से तोड़ रहा है या फिर चल रहा है टो अटल दोरी कितने हो जाएग से है तो क्या करेंगे आप क्यूंकि यह 3 बार दूरी कर रहा है तो आपको क्या करना होगा 90 गुड़े 3 बटे 6 काटेंगे तो 6-6 6-6 पंदर बटेंगे और पंदर सद्यां 45 हो जाएगा 45 किलियो मेटर पर गंटा उसकी और यह प्सक्राइब और चैनल को सब्सक्राइब करें जैसे कि सबसे पहले आपको वीडियो को नेटिपिकेशन मिल पाए सब्सक्राइब करें तो साम को साथ बजे प्रक्टिस अटो का मैत का उसको आप जरूर बिजिट करें और इसको एंज्टाइब करें धन्यवाद